स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। चलिए शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न के साथ। प्रश्न था, चीनी तीर्थयात्री जुआन जैंग वेनसांग किसके शासनकाल में भारत आए थे? A Samudragupta, B Harshavardhana, C Chandragupta Maurya, D Ashoka. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी हर्षवर्धन। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। जुआन जैंग सातवीं सदी के चीनी बौद्ध भिक्षु, विद्वान, यात्री और अनुवादक थे, जो भारत में वेनसांग के रूप में प्रसिद्ध हुए। उन्होंने बौद्ध ग्रंथों की खोज में हर्षवर्धन के शासनकाल के दौरान भारत का भ्रमण किया। उन्होंने नालंदा मठ का भी भ्रमण किया, जहां उन्होंने बौद्ध भिक्षु शीलभद्र के साथ अध्ययन किया। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की। पहला प्रश्न है, जोशी मठ के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, जोशी मठ उत्तराखंड के चमोली जिले में स्थित एक पहाड़ी शहर है। दो, यह आदि शंकराचार्य द्वारा स्थापित चार मुख्य मठों में से एक है। तीन, जोशी मठ सेना की सबसे महत्वपूर्ण छावनियों में से भी एक है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है या सही है? ए केवल एक और दो, बी केवल दो और तीन, सी केवल एक और तीन, डी एक दो और तीन। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी एक दो और तीन। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। जोशीमठ उत्तराखंड के चमोली जिले में ऋषिकेश बद्रीनाथ राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच सेवन पर स्थित एक पहाड़ी शहर है। राज्य के अन्य महत्वपूर्ण धार्मिक और पर्यटन स्थलों के अलावा यह शहर बद्रीनाथ, औली, फूलों की घाटी एवं हेमकुंड साहिब की यात्रा करने वाले पर्यटकों के लिए रात्रि विश्राम स्थल के रूप में भी जाना जाता है। जोशीमठ, जो सेना की सबसे महत्वपूर्ण छावनियों में से एक है, भारतीय सशस्त्र बलों के लिए अत्यधिक सामरिक महत्व रखता है। यह आदि शंकराचार्य द्वारा स्थापित चार मुख्य मठों में से एक है, जबकि अन्य तीन मठ गुजरात में द्वारका, ओडिशा में पुरी और कर्नाटक में श्रृंगेरी है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सुमेलित नहीं है, जिसमें एक तरफ रचना और दूसरी तरफ रचनाकार दिए हैं। A Kumar Sambhavam Kalidas, B Prayag Prashasti Harisena, C Panchatantra Vishnu Sharma, D Malvikagnimitram Vishakh Dutt. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। कवि और नाटककार कालिदास ने अभिज्ञान शकुंतलम, मालविकाग्निमित्रम, रघुवंश और कुमार संभवम जैसे महाकाव्यों की रचना की। हरिषेण ने प्रयाग प्रशस्ति की रचना की, शूद्रक ने मृच्छकटिकम की, विशाख दत्त ने मुद्रा राक्षस की रचना की और विष्णु शर्मा ने पंचतंत्र की रचना की। अगला प्रश्न है, भारत का पहला ऑनलाइन गेमिंग उत्कृष्टता केंद्र किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थापित किया जाएगा? A Meghalaya, B Telangana, C Ladakh, D Lakshadweep.
इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, मेघालय। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। हाल ही में इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी तथा कौशल विकास एवं उद्यमिता राज्य मंत्री ने कहा कि डिजिटल इंडिया स्टार्टअप हब भारतीय सॉफ्टवेयर प्रौद्योगिकी पार्क के माध्यम से ऑनलाइन गेमिंग में भारत का पहला उत्कृष्टता केंद्र स्थापित करेगा। यह केंद्र मार्च 2023 तक मेघालय के शिलोंग में स्थापित किया जाएगा। इस उत्कृष्टता केंद्र की स्थापना से पूर्वोत्तर क्षेत्र के स्टार्टअप और उद्यमियों को अगली पीढ़ी के ऑनलाइन गेमिंग पारिस्थितिकी तंत्र के निर्माण के लिए प्रोत्साहन मिलेगा। हाल ही में इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने सार्वजनिक परामर्श के लिए ऑनलाइन गेमिंग के संबंध में आईटी नियम 2021 में संशोधन का एक मसौदा जारी किया है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? ए 25 जनवरी, बी 16 अगस्त, सी 8 जनवरी या डी 30 सितंबर। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए 25 जनवरी। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। भारतीय निर्वाचन आयोग ने 25 जनवरी को तेरहवां राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया। इसके थीम या आदर्श वाक्य है nothing like voting, I vote for sure, यानी वोटिंग बेमिसाल है, मैं अवश्य वोट देता हूँ। इस दिवस का मुख्य उद्देश्य विशेष रूप से नए मतदाताओं को नामांकन के लिए प्रोत्साहित करना, नामांकन संबंधी सुविधा प्रदान करना और इसमें वृद्धि करना है। भारतीय निर्वाचन आयोग 25 जनवरी 1950 के स्थापना को चिन्हित करने के लिए वर्ष 2011 से प्रतिवर्ष देश भर में यह दिवस मनाया जाता है। यह युवाओं को चुनावी प्रक्रिया में भाग लेने के लिए प्रोत्साहित करने के साथ-साथ मतदान के अधिकार और मूल अधिकार के संबंध में जागरूक करने का प्रयास करता है। राष्ट्रीय मतदाता दिवस का भारत जैसे लोकतांत्रिक देश में महत्वपूर्ण स्थान है, क्योंकि देश का भविष्य उन पर निर्भर करता है जिन्हें हम चुनते हैं। अगला प्रश्न है, सोल ऑफ स्टील चैलेंज के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इस अभियान का सामान्य क्षेत्र नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान होगा। दो, यह सी एल ए डब्ल्यू ग्लोबल की एक पहल है और इसे भारतीय सेना द्वारा समर्थित किया जा रहा है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। सोल ऑफ स्टील चुनौती 14 जनवरी 2023 को उत्तराखंड में शुरू की गई थी, जिसका उद्देश्य ऊंचे स्थानों पर व्यक्ति की सहनशक्ति का परीक्षण करना है। इस अभियान का सामान्य क्षेत्र नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान होगा। यह सी एल ए डब्ल्यू ग्लोबल की एक पहल है और इसे भारतीय सेना द्वारा समर्थन प्रदान किया जा रहा है।
सोल ऑफ स्टील की अवधारणा कौशल समूहों को संयोजित करना और चुनौतियों का निर्माण करना है, जो उच्च ऊंचाई वाले वातावरण में जीवित रहने, स्थिर होने तथा बढ़ने की मानव क्षमता को मजबूत करेगा। यह यूरोप में लंबी दूरी की ट्रायथलॉन चुनौती की तर्ज पर आधारित आयरमैन ट्रायथलॉन प्रणाली है, जो किसी व्यक्ति के धैर्य और धीरज का परीक्षण करता है। जीवन कौशल प्रशिक्षण और युवाओं के विकास के अलावा उत्तराखंड में साहसिक पर्यटन यानी एडवेंचर टूरिज्म को विश्व स्तर पर बढ़ावा मिलेगा। अगला प्रश्न है, ताल छापर अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? A Rajasthan, B Bihar, C Chhattisgarh, D Manipur. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए राजस्थान। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। ताल छापर अभ्यारण्य भारतीय थार रेगिस्तान की सीमा पर स्थित है। ताल छापर भारत में देखे जाने वाले सबसे सुंदर एंटीलोप द ब्लैक बक का एक विशिष्ट आश्रय स्थल है। इसे वर्ष उन्नीस सौ छियासठ में अभ्यारण्य का दर्जा दिया गया था। ताल छापर बीकानेर के पूर्व शाही परिवार का एक शिकार अभ्यारण्य था। ताल शब्द राजस्थानी शब्द है जिसका अर्थ समतल भूमि होता है। इस अभ्यारण्य में लगभग समतल क्षेत्र और संयुक्त पतला निचला क्षेत्र है। इसमें फैले बबूल और प्रोसोपिस के पौधों के साथ खुले एवं चौड़े घास के मैदान हैं, जो इसे एक विशिष्ट सवाना का रूप देते हैं। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाअभियान यानी PM-KUSUM की शुरुआत भारत सरकार द्वारा किस वर्ष की गई थी? ए 2019, बी 2020, सी 2021 या डी 2022। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए 2019। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। PM-KUSUM भारत सरकार द्वारा वर्ष 2019 में शुरू की गई एक प्रमुख योजना है। इसका प्राथमिक उद्देश्य सौर ऊर्जा समाधानों को अपनाने को बढ़ावा देकर कृषि क्षेत्र में बदलाव लाना है। यह मांग संचालित दृष्टिकोण पर कार्य करती है। विभिन्न राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों से प्राप्त मांगों के आधार पर क्षमताओं का आवंटन किया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य गुजरात के मेहसाणा जिले के अनुभव से सीखते हुए Prerna School विकसित करने की योजना बना रहा है? A Bihar, B Rajasthan, C Maharashtra, D Andhra Pradesh. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी राजस्थान। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। राजस्थान सरकार गुजरात के मेहसाणा जिले के अनुभव से सीख लेते हुए Prerna School विकसित करने की योजना बना रही है। इसका उद्देश्य छात्रों को विभिन्न छात्रों के साथ बातचीत करके तकनीकी प्रगति, जीवन कौशल और अन्य कौशल के विषय में सीखना है। तो चलिए देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। महतारी वंदन योजना निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? A Rajasthan, B Paschim Bengal, C Chhattisgarh, D Karnataka. इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही। शुक्रिया।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।